हेलो बच्चों, तो आप सब कैसे हैं? आज हम आपके लिए लेके आए हैं lens formula, जो कि हमारा one by F is equal to one by V minus one by U. ठीक है, तो आज हम इस फॉर्मूले का derivation करेंगे जो कि बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है और हमें जितने भी न्यूमेरिकल करने होंगे इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस फॉर्मूले को डेराइव करने से पहले हमें इस फॉर्मूले को डेराइव करने के लिए कुछ साइन कन्वेंशन बनाए गए हैं। वो साइन कन्वेंशन क्या है, पहले उस साइन कन्वेंशन को हम समझेंगे, उसके बाद हम इस फॉर्मूले को डेराइव करेंगे। ठीक है, तो जैसा कि हम लोगों को पता है कि हमारे सिलेबस में दो तरह के लेंसेज हैं। दो तरह के लेंसेज मतलब एक कॉनकेव और दूसरा कॉन्वेक्स लेंस है। ठीक है, तो इस फॉर्मूले को दोनों ही लेंस से डेराइव किया जा सकता है। ठीक है, और हम लोग करेंगे भी। तो इस लेक्चर में हम आपको इस फॉर्मूले को कॉन्वेक्स लेंस से डेराइव करके बताएंगे और जो हमारा अगला लेक्चर होगा उसमें हम इस फॉर्मूले को concave lens से डेराइव करेंगे। ठीक है, तो अपना कॉपी पेन निकालो और खुद के नोट्स बनाओ। ठीक है, जो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ आप उसका नोट्स खुद से बनाओ, और क्योंकि बोर्ड या पेपर टाइम पे, एग्जाम टाइम पे आपको खुद से पढ़ने में जितनी हेल्प मिलेगी वो आपके लिए उतना बेटर होगा। ठीक है, तो आप अपने नोट्स खुद से बनाइए, समझ आ रही बात? तो इस फॉर्मूले को डेराइव करने से पहले हम लोग वो साइन कन्वेंशन समझते हैं। तो हेडिंग लगाइए साइन कन्वेंशन। अब ये साइन कन्वेंशन क्यों बनाए गए? देखिए, पहली बात तो हमने आपसे शुरू से ही आपसे बता रहा हूं मैं कि जब कोई भी दो रिलेटिव टर्म्स होते हैं, जैसे अगर वेलोसिटी का कंपैरिजन हम वेलोसिटी से करेंगे, डिस्प्लेसमेंट का कंपैरिजन डिस्प्लेसमेंट से करेंगे, तो आपको पता है कि अगर हमें टू किलोमीटर नॉर्थ में जाना है और टू किलोमीटर साउथ में जाना है किसी दूसरे को, तो हम क्या करेंगे, उस पॉइंट से, मिड पॉइंट से जहां से हम मेजरमेंट कर रहे हैं उसको हम निगेटिव और पॉजिटिव में दिखा सकते हैं। ठीक है, तो किसी भी रिलेटिव टर्म को शो करने के लिए हमें बनाया जाता है साइन कन्वेंशन। तो यहाँ पे जितने भी टर्म हैं, यहाँ पे जैसे एफ, एफ क्या है, यहाँ पे फोकल लेंथ ऑफ लेंस है। क्या है? Focal length of lens, lens का ये फोकल लेंथ है एफ। और वी क्या है? वी है पोजीशन ऑफ इमेज। We क्या है? Position of image और u क्या है, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये सभी टर्म कैसे मेजर हुए हैं और यहाँ पे क्या है, इसको अब हम लोग समझेंगे पहले साइन कन्वेंशन से, ठीक है। तो साइन कन्वेंशन का पहला रूल ये कहता है कहता है कि जो भी मेजरमेंट जो भी मेजरमेंट इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में हो रही है उसको हमें क्या लेना है, पॉजिटिव लेना है, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, यहां पे लिखिए direction of incident ray, incident ray is taken as positive, taken as positive, ठीक है। जो भी इंसिडेंट रे का डायरेक्शन होगा उसको हमें पॉजिटिव लेना पड़ेगा। मान लीजिए ये हमारे पास कैसा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, और ये हमारी इंसिडेंट रे है, तो जो भी मेजरमेंट हम लोग इस डायरेक्शन में करेंगे उस मेजरमेंट को पॉजिटिव लेना पड़ेगा। आई बात समझ में? जो भी मेजरमेंट इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में लेंगे उसको हमें पॉजिटिव लेना पड़ेगा, और जो भी मेजरमेंट इसके जस्ट अपोजिट लेंगे उसको हमें क्या लेना पड़ेगा, निगेटिव लेना पड़ेगा। इतनी बात क्लियर है? <clears throat> तो यहाँ पे और भी लिख लीजिए, इसी लाइन को आगे बढ़ाइए, and and opposite to it opposite to it is taken as is taken as taken as negative, ठीक है। जो उसके अपोजिट होगा उसको निगेटिव लेंगे और जो डायरेक्शन में होगा उसको पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। पहला साइन कन्वेंशन ये था। अब दूसरा पॉइंट आप नोट करिए, दूसरा पॉइंट ये कहता है कि जो भी मेजरमेंट प्रिंसिपल एक्सिस के एबव होगा, ठीक है, all the measurement all the measurement all the measurement taken above the principal axis, above the principal axis is taken taken positive while Down the principal axis, down the principal axis, principal axis is negative. समझ में आई बात? All the measurement taken above the principal axis, जो भी प्रिंसिपल एक्सिस है उसकी जो भी मेजरमेंट ऊपर होगी उसको हमें पॉजिटिव लेना पड़ेगा और डाउन जो होगा उसको निगेटिव लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये तो हमें समझ में आ गया कि पॉजिटिव निगेटिव किसे लेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट हमें ये समझना पड़ेगा कि ये सभी मेजरमेंट कहाँ से ली जानी चाहिए, ये सभी मेजरमेंट हम कहाँ से करेंगे, वो हमारा होगा थर्ड पॉइंट। तो थर्ड पॉइंट नोट करिए। फर्स्ट आपने कर लिया, इरेज कर दें, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट हम इरेज करते हैं। फर्स्ट पॉइंट ये था हमारा कि direction of incident ray is taken positive while opposite to it is taken as negative, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट ये कहता है all the distances all the distances are measured from the optical center, optical center, ठीक है। कहां से मेजर किया जाना चाहिए? वो सभी मेजरमेंट ऑप्टिकल सेंटर यानी इस पॉइंट से ही मेजर होना चाहिए, ठीक है। वो चाहे इस डायरेक्शन में हो चाहे इस डायरेक्शन में हो, सभी मेजरमेंट को हमें कहां से मेजर करना पड़ेगा? ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। यही हमारे साइन कन्वेंशन है। अब हम लोग समझेंगे कि हमारा ये फॉर्मूला कैसे डराइव हुआ, ठीक है। चलिए अब हेडिंग लगाइए derivation of lens formula which is one by F is equal to one by V minus one by U, ठीक है। रिपीट करिए हमारे साथ, क्या? One by F is equal to one by V minus one by U, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को हम लोग कॉर्नर में लिखते हैं और अपना फॉर्मूला डेराइव करते हैं। One by F should be equal to one by V minus one by U, ये हमारा है lens formula. और आज हम किस लेंस से डेराइव करेंगे? वो करेंगे कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस से हम इस फॉर्मूले को डेराइव करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम लोग रे डायग्राम बनाते हैं। किसी भी पोजीशन पे ऑब्जेक्ट को रखते हैं और फटाफट रे डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। <clears throat> थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, मैं ऊपर बना रहा हूं इसलिए थोड़ी लाइन टेढ़ी हो जा रही है, ठीक है। ये हमारे पास है हमारा क्या, कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। चलिए अब ये हो गया हमारा, क्या हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस। मान लेते हैं ये हमारे पास फोकस है एफ वन, ये हो गया ऑप्टिकल सेंटर ओ, ठीक है, ये हो गया हमारे पास सेकंड फोकस एफ टू हो गया, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट को मैंने कुछ यहाँ पे मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट मैंने सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही रख रखा है, ठीक है, इतना मान लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हो गया ए बी। तो आप पोजीशन ऑफ इमेज तो एकदम आसानी से बता सकते हैं कि मैंने जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रख रखा है तो इसकी इमेज भी कहाँ बनेगी, दूसरे सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगी, सेम साइज की होगी, इन्वर्टेड इमेज होगी, रियल इमेज होगी। ये सभी चीज़ें आपको एकदम मुंहजबानी एकदम रटा होना चाहिए, ठीक है, हंड्रेड वन परसेंट रटा होना चाहिए। मैंने इतने अच्छे से क्लियर किया है वो सब बात, तो आप लोगों को यहाँ पे तो याद आ ही गया होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ इसका सेकंड सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। मैं पहले इमेज नहीं बनाता, पहले रे डायग्राम बनाता हूँ, ठीक है। मैंने ऑब्जेक्ट को परपेंडिकुलरली प्रिंसिपल एक्सिस पे रख रखा है और प्रिंसिपल एक्सिस को मैं इस लेंस को थोड़ा सा मिड पॉइंट दिखाने के लिए इसको मैं दो पार्ट्स में ऐसे डिवाइड कर दिया, ठीक है, समझ में आ रही बात। चलिए एक मैं ले गया रे कैसी, पैरेलल रे ले गया, पैरेलल रे गई तो वो कहाँ पर मीट करेगी, कहाँ से पास होगी, पहले ये तो देखो। After refraction from the lens, lens से रिफ्रैक्ट ओके, क्लियर है इतनी बात। लेंस से रिफ्रैक्ट होने के बाद वो सेकंड फोकस से पास करेगी, समझ में आ रही बात, ठीक है। अब देखिए दूसरी रे हम ले चलते हैं, कहां से, दूसरी रे हम ले चलते हैं, दूसरी रे ले चलते हैं हम लोग, दूसरी रे ले चलते हैं हम लोग कहां से, ऑप्टिकल सेंटर से ले जाते हैं। और जैसा कि हम लोगों को पता है कि ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाली रे एक स्ट्रेट पाथ में चली जाती है विदाउट डेविएशन, यानी अनडेविएटेड रे पास होती है, ठीक है। तो ये मान लेते हैं हमारे पास ये हो गया इमेज, जिसका नाम दे देते हैं बी डैश और ये डैश, ठीक है। अब जैसा कि हमने देखा कि ये दोनों रेज कहाँ पे मीट कर रही हैं, इस पॉइंट पे मीट कर रही हैं, तो प्रिंसिपल एक्सिस से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें इस पॉइंट पे, और यही होगी हमारी इमेज की साइज और यही होगी हमारी इमेज, ठीक है। इतनी बात क्लियर, कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं, ठीक है।
अब इसको कुछ नामकरण कर देते हैं इसका, ठीक है। तो ये मान लेते हैं हमारे पास हो गया डी, यही पॉइंट पॉइंट तो सिर्फ बचा हुआ है, बाकी सभी तो मैंने दे रखा है। ये देखिए ए बी ये हो गया और ओ पॉइंट यहाँ पे रेज मीट कर रही है, ये डी हो गया और ये हो गया एफ टू और similarly A dash B dash हो गया, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो अब हम लोगों को लिखना भी यही पड़ेगा कि let A B be the object, ठीक है, ए बी ऑब्जेक्ट है, and the incident ray coming from the B after refraction through the lens, lens से रिफ्रैक्ट होने के बाद पासेस थ्रू कमिंग पैरेलल। यहाँ पे एक बात और बोलनी पड़ेगी, the rays the rays parallel to the principal axis coming from the point B after refraction passes through point F two which is focus, ठीक है, फोकस से पास होती है, and the second ray from the B passes through the optical center which is refracted without undeviation, क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर से जो भी रेज आती है वो डेविएट नहीं होती, और ये पॉइंट जाके दोनों ही एक जगह मिलते हैं और एक परपेंडिकुलर मैंने प्रिंसिपल एक्सिस से ड्रॉ किया तो ये जहां पे रेज मीट कर रही थी वहां पे हमारी इमेज बनी क्या, ए डैश बी डैश, ठीक है। चलिए अब हम लोगों को कुछ इसमें क्या लगाने हैं, कुछ मैथमेटिकल फंक्शन यूज करने हैं, ठीक है, मैथमेटिकल फंक्शंस यूज करने हैं, जैसे ट्रिग्नोमेट्री का यूज करना है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो देखिए अगर हम लोग देखें तो मैंने ऑब्जेक्ट को भी परपेंडिकुलर इन ट्रायंगल, दो ट्रायंगल को ऑब्जर्व करना है, in triangle A B O, A B O and in triangle A dash B dash O, triangle A dash B dash O. समझ में आ रही बात? किस किस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं मैं? मैं इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं और ये बड़े वाले ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, ठीक है। अब आप लोग देखिए कि इस ट्रायंगल में जो angle A sorry B A O जो है वो एंगल क्या है, O A dash and B dash है, जो कि दोनों ही राइट एंगल यानी नब्बे डिग्री है। मैंने ऑब्जेक्ट को परपेंडिकुलरली प्रिंसिपल एक्सिस पे रखा है, इसलिए ये दोनों ही एंगल क्या होंगे, नब्बे डिग्री होंगे। क्लियर है इतनी बात? क्लियर है? क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। अब देखिए दूसरा एंगल हम लोग इसी ट्रायंगल में देखते हैं, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल देखिए, angle B O A should be equal to angle A dash O B dash, जो कि क्या है, वर्टिकली वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है, बराबर होंगे कि नहीं? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं दोनों। जब किसी भी दो ट्रायंगल के दो एंगल, दो साइड या कोई भी अगर बराबर हो जाएं तो ऐसे दो ट्रायंगल को हम लोग कह सकते हैं कि ये दोनों ही ट्रायंगल आपस में सिमिलर हैं। और सिमिलर दिखाने के लिए हमें तो यहाँ पे लिख सकते हैं so triangle A B O is similar to triangle A dash B dash O, ऐसा लिख सकते हैं। चलिए, अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर हो गए तो इनके जो साइड्स का रेशियो होगा वो सेम आएगा। बस इतनी सी बात मैंने यहाँ पे आप, मैं आपको यहाँ पे समझाना चाह रहा था कि अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो इनके जो साइड्स का रेशियो होगा वो सेम आएगा। ठीक है, बस इतनी सी बात है, क्लियर हो गया। चलिए तो नोट करिए यहाँ पे, यहाँ पे अब हम लोग लिख लेते हैं। चलिए यहाँ पे सेम साइड का क्या हो गया, यहाँ से हम लोग लेते हैं ए बी और यहाँ से लेते हैं ए डैश बी डैश। ठीक है, A B upon A dash B dash. अब देखिए बेस, बेस को मेजर करिए, बेस क्या है, A O, A O upon A O upon A dash O, ठीक है, ए डैश ओ। ये हो गया फर्स्ट इक्वेशन। समझ में आई बात? A B upon A dash B dash और सिमिलरली यहाँ A O upon A dash O, ठीक है, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गया। सिमिलरली अगर हम ट्रायंगल, ट्रायंगल कौन सा ट्रायंगल अगर देखें D O F two triangle and यहाँ पे लगा दीजिए and triangle D O F two and triangle कौन सा triangle, A dash B dash F two, A dash B dash F two, ठीक है। इन दोनों ट्रायंगल्स को भी अगर आप देखेंगे तो यहां से आप देख पा रहे होंगे कि ये क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है और यहाँ पे ये कैसा है, नाइन्टी डिग्री है। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं angle D O F two is equal to angle F two A dash B dash should be equal to ninety degree. दिख रहा है ना, ये एंगल ये एंगल नाइन्टी डिग्री हो गया और ये एंगल यानी angle D F two O should be equal to angle B dash F two A dash. ये कौन सा है, वर्टिकली अपोजिट वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं, तो इसका मतलब ये भी दो ट्रायंगल क्या हो गए, सिमिलियर हो गए, सिमिलर हो गए। Triangle D O F two is similar to A dash B dash F two हो जाएगा। ठीक है, समझ में आई बात। और अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर हो गए तो हम यहां से भी वही चीज लिख सकते हैं कि इस साइड अपॉन इस side, that is D O upon A dash B dash should be equal to this base upon this base, that is O F two upon F two A dash A dash F two। समझ में आई बात? इतनी बात क्लियर है? नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए बिल्कुल ठीक है, समझ में आ रही बात? इधर इरेज कर दें। अब देखिए इतना नोट हो गया, अगर नोट नहीं है तो वीडियो को पॉज करें और नोट करें, ठीक है। चलिए अब हम लोग देख लिए कि ये दोनों, अब यहां से देखिए जो ए बी की लेंथ होगी वही डी ओ की लेंथ होगी, यानी यहां पे हम लोग देख सकते हैं कि A B should be equal to D O के बराबर होगा होगा। तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं कि A B upon A dash B dash should be equal to O F two upon A dash F two, ये लिख सकते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड। ये हो गया इक्वेशन नंबर सेकेंड। समझ में आ रही है बात? ये लिख सकते हैं। अब देखिए इस इक्वेशन में A B upon A dash B dash upon O is equal to O F two upon A dash F two, और यहाँ पे देखिए A B is equal A B upon A dash B dash is equal to A O upon A dash O. तो यहां से हम लोग ये लिख सकते हैं कि ये और ये दोनों ही आपस में इक्वल हो गए, यानी O F two upon A dash F two should be equal to A O upon A dash O। समझ में आई बात? समझ में आ रही बात? ये देखिए A B upon A dash B के बराबर ये है और A B upon A dash B के बराबर ये है, तो ये भी दोनों ही तो इक्वल हुए, वही तो लिखे हैं यहाँ पे, दोनों ही आपस में इक्वल हैं। अब इसको यहीं पे छोड़िए, अब हम इस फिगर पे आते हैं, ठीक है, ठीक है, समझ में आ रही बात। अब देखिए ये ऑब्जेक्ट रखा है और ऑप्टिकल सेंटर से इसी की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, यू बोलते हैं। समझ में आ रही बात? इसी को यू बोलते हैं। और ये मेजरमेंट ऑप्टिकल यानी इंसिडेंट रे के जस्ट अपोजिट हम मेजर कर रहे हैं, इसलिए इसको निगेटिव लेना पड़ेगा, ठीक है। पहली बात ए ओ का पता चल गया कि ये माइनस you होगा, ठीक है। यहां पे आप लिख भी सकते हैं कि A O is equal to minus U, ठीक है। अब देखिए यहां पे ए डैश ओ लिखा हुआ है, A dash O, A dash O क्या है, इसी डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते थे, वी बोलते थे।
ये इमेज की दूरी है ऑप्टिकल सेंटर से, तो यहां से ए डैश ओ की वैल्यू हम लोग क्या लिख सकते हैं, A dash O is equal to V लिख सकते हैं, ठीक है। समझ में आ रही बात? ए डैश ओ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वी लिख सकते हैं। चलिए अब ओ एफ टू की बात करते हैं। O F two, O F two को ही तो हम लोग क्या बोलते थे, फोकस बोलते थे। ये हो गया हमारा फोकस, यानी O F two should be equal to focus के बराबर होगा और ये पॉजिटिव होगा क्योंकि इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में है। अब ए डैश एफ टू को क्या लिखेंगे, ए डैश एफ टू को देखिए क्या लिख सकते हैं, A dash F two should be equal to, अगर हम क्या कर दें कि इतने में से इतने को माइनस कर दें तो हमें ए डैश एफ टू मिल जाए। यानी देखिए यहाँ पे एक बार मैं फिर से ड्रॉ कर दे रहा हूँ, ये ओ डैश ए डैश लिखा हुआ है और ये है हमारा एफ टू, ठीक है। अब इस लेंथ को हमें चाहिए और हमें ये पता है ये पता है, तो इसमें से ये टोटल लेंथ है, टोटल में से अगर इतना माइनस कर दें हम तो ये लेंथ हमें मिल गई। समझ में आ रही बात? यही तो बोल रहे हैं कि इसमें से अगर इतना माइनस कर दें तो ये हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि O A dash minus of O F two. समझ में आ रही बात? अब देखिए ओ ए ओ ए डैश क्या है हमारे पास, ओ ए डैश है वी और ओ एफ टू क्या है, ओ एफ टू है हमारे पास फोकस, ठीक है। अब इन सभी वैल्यूज को हम यहाँ पे पुट करते हैं। रखिए ओ एफ टू की value focal length F upon A dash F को क्या, ए डैश एफ टू को क्या लिख सकते हैं, V minus of F should be equal to, अब यहाँ पे ए ओ को क्या बोलते हैं, ए ओ को माइनस you बोलेंगे, ठीक है, और ए डैश ओ को क्या बोलेंगे, वी बोलेंगे, ठीक है। इतनी बात नोट करिए, इधर नोट कर लिए हैं, इरेज कर दें, इरेज कर दें, ठीक है। चलिए अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, तो देखिए इधर हो जाएगा F V is equal to minus times of U is equal to V minus of F. समझ में आई बात? ठीक है। तो देखिए हो जाएगा F V is equal to minus of U V plus of U F, ठीक है। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब क्या करिए, इन सभी पूरे इक्वेशन को divide dividing by U V F whole equation, whole equation को हम लोग U V F से डिवाइड कर देते हैं। तो देखिए क्या हो जाएगा, F V upon U V F is equal to minus U V upon U V F plus U F upon U V F. तो देखिए यहाँ से U F U F cancel, U V U V cancel, F V F V cancel. तो यहाँ हो गया one by U is equal to minus one by V is plus one by F is equal to सॉरी सॉरी कहीं पे गलती हुई है, कहाँ पे गलती हुई, ये पॉजिटिव नहीं आएगा ना। One by F is equal to one by V, O A dash positive minus of O F two, ठीक है, समझ में तो आ रहा है यार, minus V F plus U F. तो समझ में आ रहा है। देखिए यहाँ पे मैंने F V is equal to minus U V plus U F किया, ठीक है, समझ में आ रही है इतनी बात, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, इस you we को इधर ट्रांसपोज करिए, ठीक है। देखिए मैंने क्या किया, You we को प्लस करिए तो ये हो जाएगा U V is equal to U F minus of U F minus of F V, ठीक है, ये होगा। अब पूरे इक्वेशन को हम लोग U V F से डिवाइड कर देते हैं, तो देखिए U V F upon U V F upon U V F. अब देखिए यहाँ से you we cancel, यहाँ से यू एफ कैंसिल और यहाँ से एफ we cancel, तो यहाँ बचा one by F is equal to one by V minus times of one by U, ठीक है। तो यही फॉर्मूला हमारा डिराइव करना था और डिराइव हो गया। समझ में आई बात, कहीं प्रॉब्लम तो नहीं हुई? अगर प्रॉब्लम हुई है तो आप वीडियो को पीछे करके देखें और जहाँ पे प्रॉब्लम हो उसको कमेंट बॉक्स में बताएं या तो समझें उसको, ठीक है। तो आज के लिए बस इस फॉर्मूले तक हम लोग सीमित रहेंगे और नेक्स्ट लेक्चर हमारा होगा जो कि है हमारा concave lens से हम लोग समझेंगे कि कोई भी फॉर्मूला, इस फॉर्मूले को कैसे डिराइव करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। All the very best.